देश के अने जिलों के मुकाबले लाहुल स्पिती में इस बार कम बर्फपारी हो रही है जिसके कारण किसानों की चिंताय बढ़ गई है जिला क्रिश अधिकारी चौधरी राम के नुसा जिले में करीब 4000 हेक्टर भूमी पर क्रिशी की जाती है जो की पूरी तरह से सिंचाई पर निर्भर है उन्होंने कहा कि बर्फपारी से गलेशियर रिचार्ज होते हैं और गर्मियों में इसी पानी से सिंचाई की जाती है लेकिन इस बार अभी तक जिले में कम बर्फपारी होई है चौधरी राम ने बताया कि मध्य फर्वरी तक होने वाली बर्फवारी किसानों के लिए फाइडमन्स थाबित होगी हमारे नाले हैं और आगे आने बाड़े समय में पानी की बहुत समस्या विक्राल रूप ले सकती है आज कल और अगले मिने फर्वरी में अगर बर्फवारी ठीक हो जाती है तो ये एक शान भायों के लिए बड़ी खुशी की बात रहेगी और अधिक प्योरे के साथ हमारे लाहुल्स पिती समवादाता कुंदललाल की रिपोर्ट अगर हम बात करें तो प्रदेश के अन्य इसों के मुकाबले में इस बार लाहुल्स पिती में बहुत कम बर्ख बारी हो रही है यह बर्ख कम पढ़ना किसानों के लिए खास कर चिंदा का भीशे बना हुआ है क्योंकि यहां पे जो अधिकतर क्रिशी है सीचाई पर निरबर है अगर सर्दियों में बर्ख पढ़ेगी तो गलेशरी चार्ज होंगे और क्रिशी के लिए परियात पानी उपलब दोगा लेकिन इस बार बर्ख बारी बहुत कम हो रही है इससे यहां के किसान का से चिंदित है हम बात करें तो बर्ख बारी से मनाली केलंग मार्ग भी अपरूद है और सड के फिस्तन बरी बनी हुई है और आने वाले समय में दो-तिन दिन और बर्ख बारी की उमीद जताय जा रही है ऐसे में किसान उमीद करें कि अभी और अधिक बर्ख बारी होगी और उन्हें आने वाले सिजन में पानी की कमी नहीं होगी दूर्दशन समाचार के लिए केलंग लाल स्पिती से कुंदन चर्मा